फैशन ये एक ऐसा शब्द होता है जिसे सुनते ही लोग सबसे पहले अपने जहन में ये लाते हैं कि फैशन हमें कुछ अनोखा, कुछ अलग देखने को मिलेगा। और इसी फैशन शो की अगर बात कही जाए तो आज लखनऊ में इस फैशन शो को आयोजित किया गया है और Shreya Foundation की तरफ से किया गया है। Shreya Foundation इस बार पहली बार इस फैशन शो को शुरुआत किया और हमारे साथ Shreya Foundation के चेयरमैन हेमंत कुमार राय जी मौजूद हैं। हम उनसे ये सारी बातें जानेंगे कि कैसे उन्होंने आ, सोचा कि Shreya Foundation द्वारा फैशन शो भी होना चाहिए, Shreya Foundation ने और क्या क्या इस देश और प्रदेश में किया। तो सबसे पहले तो सर आपका टीवी चौबीस चैनल में बहुत बहुत स्वागत।
Thank you, thank you.
जी अच्छा आ, सर हम ये जानना चाहेंगे, जैसा कि आ, लिखा हुआ है Shreya Foundation presents fashion fever दो हज़ार चौबीस, ये फर्स्ट टाइम हो रहा है कि आप कंटिन्यू कई वर्षों से कर रहे हैं?
नहीं, ये तो पहला बार है।
जी
आज ये फैशन फीवर के नाम पे पहला कार्यक्रम है। Shreya Foundation और श्रेया एंटरटेनमेंट के द्वारा ये पहला कार्यक्रम हमारा है। फैशन फीवर अभी हमारे लिए भी नया है, अभी देखने के बाद डिसाइड होगा कि आगे भी होगा कि नहीं।
जी हाँ, बेहतर है कि नहीं है। अच्छा सर, अगर फाउंडेशन की बात कही जाए, जब भी फाउंडेशन शब्द आता है तो लोगों के जहन में आता है, जाहिर सी बात है कि आ, समाज से जुड़ी हुई कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें होंगी आ, जो फाउंडेशन मुहिम चलाता है। फॉर एग्जांपल दिया जाए, गरीब बच्चे हुए आ, जिनको आ, पढ़ाई के लिए पैसे नहीं मिल रहे हैं, या फिर इलाज के लिए नहीं, या फिर किसी के घर में खाने के लिए नहीं, या फिर जो भी ज़रूरतमंद चीज़ें, आप अपने फाउंडेशन के द्वारा क्या क्या करते हैं और ये आ, क्या कुछ अभी तक कर चुके हैं?
आ, बस संख्या बता देंगे, ज़्यादा नहीं बताएंगे, क्योंकि ये चीज़ें करने के बाद बताना ज़रूरी नहीं लगता हमें।
बिल्कुल, जो जो चीज़ें आप बता नहीं नहीं आ, लेकिन सर दर्शक तो जानेंगे, हम तो चाहते हैं कि आपके द्वारा ये बातें जाए।
जो हुआ है उन वो तो जान ही रहे हैं।
जी।
जैसे सबसे पहले लॉकडाउन में इस चीज़ की हमें ज़रूरत दिखाई दिया कि नहीं, एक ऐसा काम होना चाहिए, एक हमें भी ऐसा करना चाहिए अपने पार्ट का, जो भी हमारे हमसे हो सकता है। क्योंकि उस पीरियड में बहुत से लोग जब, क्योंकि हमारा काम ऐसा था कि हमें निकलना पड़ता था, पास बना हुआ था,
हम्म
जब बाहर निकलते थे तो बहुत से लोग भूखे पड़े हुए थे लॉकडाउन में।
लॉकडाउन।
तो उनके लिए पहले हमने शुरुआत किया खाने से ही, जो हमारे हिस्से में था, क्योंकि उस समय तो खाना बनवा नहीं सकते थे, तो फल था, फ्रूट था, जो भी था उससे ब्रेड ये सब।
जी।
उसके बाद लॉकडाउन खुलने के बाद फीस, बच्चों को बहुत से ऐसे हमारे यहाँ काम करने वाले थे जिनके बच्चों की फीस, कोई का रेंट, कोई कुछ, तो इन सब में को देखते हुए मुझे ये सब लगा कि नहीं, ये सब हमें भी करना चाहिए। तो कंपनी का जो भी मैक्सिमम श्रेया ग्रुप का पार्ट होता है उसका थर्टी परसेंट Shreya Foundation पे खर्च होता है।
जी।
और उससे गरीब बच्चों का जो है पढ़ाई अब तक लगभग लगभग एक हज़ार के ऊपर हो गए होंगे। गिनती हम इसलिए नहीं बता पाएंगे ज़्यादा एग्जैक्ट, लगभग एक हज़ार के ऊपर हो गए होंगे ऑल ओवर इंडिया, क्योंकि मैंने कभी भी ये नहीं देखा है कि श्रेया ग्रुप से जुड़े हुए हैं कि कौन है।
अब हाँ, लगभग लगभग जी बिल्कुल जी।
जैसे बच्चे अभी आया तो हमने एक साल के लिए कर दिया, अब उसकी स्थिति अगर पता चलता है कि नहीं आगे पढ़ सकती तो आगे भी होगा। एक बच्ची हमारे एल्बम में रोल की, उसको किया गया, नहीं कोई भी हो सकता है।
जी। अच्छा।
और जो इलाज की बातें हैं, जो पैसे के अभाव में इलाज नहीं हो पाता, ये सबसे बड़ी समस्या है, क्योंकि आजकल प्राइवेट हॉस्पिटल इलाज तो बढ़िया देता है लेकिन पैसा भी बढ़िया लेता है। तो प्राइवेट हॉस्पिटल में अगर इलाज कर रहे हैं, पैसे के अभाव है, तो हमने अपने वेबसाइट पे एक नंबर अपना डाल के रखा, डायरेक्ट मेरा ही नंबर है, उस पर कॉल या मैसेज, कॉल तो हम नहीं उठा पाते, मैसेज कर दें तो सहायता उनको मिल जाता है।
जी मैसेज। जी। अच्छा सर, मैं एक चीज़ और जानना चाहूँगी, जैसा कि आपने अभी बातों में जिक्र किया कि लॉकडाउन में जब घर से आप बाहर निकले, बहुत सारे लोगों को भूखे देखे, उस वक्त तत्काल तो आप खाना नहीं बनवा के पूरी व्यवस्था करवा सकते थे, लेकिन जो आपके साथ था, फॉर लोग कहते हैं ना जथा शक्ति तथा भक्ति। आ, हम ये जानना चाहेंगे सर, इस फाउंडेशन के द्वारा आपने बताया शिक्षा को लेकर कोरोना काल में भी बहुत सारे लोगों का आपने मदद किया, लेकिन सर इस फाउंडेशन की बात की जाए तो दिमाग में वो थॉट मतलब कैसे आया कि हमें एक फाउंडेशन शुरू करना चाहिए और इसके माध्यम से ज़रूरतमंद लोगों की ज़रूरत पूरी करनी चाहिए, ये थॉट कब आया?
देखिए, ज़मीन से जुड़े हुए हैं और हमारा सबसे पहला शुरुआत शुरुआती कैरियर पेपर बांटने से हुआ है।
जी।
तो जाहिर सी बात है कि यहाँ तक पहुँचने में बहुत सी चीज़ें हमें सफ़र भी किए होंगे, पढ़ाई भी मैंने ट्यूशन पढ़ा के पढ़ाई की है अपनी, तो इन सब चीज़ों से पूरा दिखाई दिया है कि हाँ कैसे सफ़र करता है आदमी। तो जब हमारी यह शक्ति हुआ कि नहीं हम अपने पार्ट को तीस परसेंट इस पर खर्च कर सकते हैं, तो तीस परसेंट ऐसे ही जगहों पे हम खर्च कर रहे हैं जहां हम खुद सफ़र किए हैं। क्योंकि लॉकडाउन की बात छोड़ दीजिए, कभी हम भी ब्रेड खा करके कभी बिना खाए भी रहे हैं। कभी ऐसा था कि कैंट स्टेशन, बनारस के रहने वाले हैं, कैंट स्टेशन पे भोर में उठते थे, दैनिक जागरण और इन सब पेपरों को लेकर के बांटते थे, उससे जो कम मिलता था उससे अपना जीविका चलाते। कुछ समय बाद अपना खुद का पेपर भी चालू किया। धीरे धीरे समय बदलता है। और सबसे बड़ा चीज़ कि जो हमारे साथ जुड़े हुए लोग हैं उनको हमने एक ही चीज़ बोला है कि अगर मेरा कमिटमेंट कभी टूटा तो समझ लीजिएगा मैं दुनिया में नहीं हूँ, क्योंकि कमिटमेंट अपना कभी भी नहीं तोड़ने देता।
अच्छा सर, एक चीज़ और मैं जानूंगी, Shreya Foundation, श्रेया श्रेया किसका नाम है, किसके नाम से इस फाउंडेशन को आपने रखा है नाम?
श्रेया हमारी बेटी का नाम है और Shreya Foundation या श्रेया ग्रुप जो भी है सब उसी के नाम पे ही हमने इसीलिए रखा है, क्योंकि
जी जी
जो लड़की होती है वो घर की लक्ष्मी होती है और उसके नाम पे, क्योंकि कंपनी का नाम बहुत से लोगों ने बहुत कुछ सजाया, लेकिन मुझे लगा कि नहीं, बेटी के नाम पे ही रखना चाहिए और उसको पहले से ही घोषित करके रखे हैं चेयरपर्सन फ्यूचर का।
जी, चेयरपर्सन। अच्छा, बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा सर, आज के इस शो में आ, किस किस तरह के शो होने वाले हैं? रैप वॉक तो होने वाला है जो कि हो भी चुका है, हमने देखा, इसके अलावा और क्या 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 चीज़ें होने वाली हैं?
देखिए, फैशन शो के बारे में तो ज़्यादा संजना बता पाएंगे क्योंकि वो हमारे लिए नया है।
जी नहीं, और क्या क्या प्रोग्राम है सर, बस मैं इतना जानना चाहती हूँ।
हाँ, प्रोग्राम प्रोग्राम बता रहे हैं कि उनका फैशन शो का है प्रोग्राम, उसमें कुछ गिफ्ट भी हैं, साथ ही तीन एल्बम का रिलीज है जो श्रेया इंटरटेनमेंट के द्वारा है और जो गाने हैं उसके लिरिकिस्ट यहाँ पे आए हुए हैं, सिंगर तो नहीं है लेकिन दो के सिंगर भी हैं यहाँ, यानी लिरिक्स, म्यूजिक, सिंगर तीनों एक।
सभी।
हाँ, तो उन तीन गानों को ओकेजन के हिसाब से ही रखा गया है और गाने की रिलीजिंग होगी। और एक हम लोगों का the half moon जो छः अवार्ड पहले फेस्टिवल के लिए बनाया गया था, छः अवार्ड पा चुका है, उसको हमने मूवी का शक्ल दे दिया।
अच्छा
the half moon movie जो है आपको अप्रैल के लास्ट तक सिमारो के द्वारा ये रिलीज मिलेगा आपको।
जी, अच्छा अच्छा सर, आ, एक और मैं जानना चाहूँगी इस बारे में, आपकी जो आपने बताया कि श्रेया टीम या श्रेया ग्रुप, आपका ये श्रेया ग्रुप में जो मेंबर्स हैं, शुरुआत में हमने देखा जब प्रोग्राम शुरू हो रहा था, जब जब दीप प्रज्वलित की जा रही थी, तो मेंबर्स को लेकर भी हमने बातें सुनी कि मेंबर्स का भी बहुत एक अहम रोल रहा है।
हाँ,
और शुरुआत हम मेंबर्स से लेकर फैमिली मेंबर्स तक जाएंगे कि सर किन किन लोगों का सहयोग रहा है और आप जिस मुकाम पे आज खड़े हैं सबसे ज़्यादा सपोर्ट किसका रहा है। देखिए, अगर कहा जाता है किसी भी कंपनी में या फिर किसी भी टीम को खड़ा किया जाए, अगर ग्रुप मेंबर या फिर टीम मेंबर बेटर ना हो तो फिर सपोर्ट हमें बैक साइड फैमिली कितना भी बर्बाद हो जाए।
तो जो यहाँ है उनको बुला लेते हैं, आप उनका भी ले लीजिए।
आ, बिल्कुल सर, मैं उन, उनका तो लूँगी, बट मैं आपसे जानना चाहूँ चाहती हूँ कि अहम अहम रोल किसका किसका रहा है।
देखिए, इस कंपनी की शुरुआत दो हज़ार बीस में जब हुआ तो सबसे पहला शख्स थी शालिनी मिश्रा, वो बैठी हुई हैं इस कंपनी में, इस समय एम डी भी हैं।
जी जी, जी,
दूसरा रोल विशाल सरोज, बाईस साल का बच्चा था।
अच्छा,
उसके बाद हमारे पांच बी एम डी हैं, धीरे धीरे ये लोग भी आए।
हम्म, जी
वाइफ तो ऑलरेडी रहती ही हैं, लेकिन बाहर के में ये लोग हैं जिसमें हमारे पांच बी एम डी हैं, जिसमें शुरुआत सबसे पहले तिवारी जी आए, उसके बाद एक प्रेमा देवी हैं, फिर डी ततैया, हमारे पास नब्बे परसेंट आर्मी की टीम है, टोटल आर्मी आर्मी रिटायर्ड होने के बाद यहीं आए हैं सब।
जी जी, आर्मी की टीम है सर, आर्मी की टीम, आ, क्या सोच के आपने आर्मी की टीम को? अच्छा, रिटायरमेंट के बाद भी एक जी हम्म
यानी यहाँ डिसिप्लिन है तो उसी डिसिप्लिन में, इसीलिए हुटिंग नहीं करते हैं, जब बोलेंगे तभी हुटिंग होता है।
जी जी। अच्छा सर, आ, मैं एक चीज़ और जानना चाहूँगी, इस Shreya Foundation के द्वारा आगे आपके मन में और क्या-क्या प्लानिंग चल रही है, क्या कुछ और अच्छा करना है जो समाज तक मैसेज है? और जैसा कि आपने कहा कि ज़मीनी स्तरीय से आप उठे हुए इंसान हैं, पेपर बांट कर आ, अपनी रोज़ी रोटी चलाएं, इवन आपने बताया कि ब्रेड खाकर हमने वो दिन भी गुजारा है, तो आ, बहुत ज़्यादा तो आपसे नहीं कहना चाहिए क्योंकि आप खुद एक ज़मीन से उठे हुए व्यक्ति हैं, लेकिन हम ये भी जानना चाहेंगे सर कि आ, जिस तरीके से आ, ये Shreya Foundation आज यहाँ तक पहुँचा है, कल को आप कहाँ इसको देख रहे हैं और इसके लिए और क्या क्या प्लानिंग चल रही है?
देखिए, Shreya Foundation को मैं चाहता हूँ कि हमने लगभग, हमारा मोटो यही है कि जो मेरी शक्ति है उसके हिसाब से Shreya Foundation से हर महीने सौ परिवार जुड़ते हैं
जी
और आज लगभग एक लाख से ऊपर है परिवार।
जी
तो श्रेया ग्रुप और Shreya Foundation जितने भी लोग हैं सब खुशी हैं।
हम्म हम्म जी।
यही खुशी मुझे चेहरे पर जब दिखाई देता है तो अपने को संतुष्टि होता है कि चलिए मैं कुछ कामयाब हुआ।
सर, आपने बोला शिक्षा को लेकर और स्वास्थ्य को लेकर, क्या कोई हॉस्पिटल और क्या कोई कॉलेज या स्कूल आप खोलने के विचार में है, हम ये भी जानना चाहते हैं।
हाँ, lucknow में हम हॉस्पिटल और कॉलेज खोलने के लिए ज़मीन ढूंढवा रहे हैं और हमारा यही कोशिश है कि दो हज़ार चौबीस से हम उस पर काम स्टार्ट कर दें, जिसमें हम प्राइवेट हॉस्पिटल जैसे मेदांता ये सब हैं, वैसी फैसिलिटी हम फ्री में दे सकें गरीब लोगों को।
जी जी ओ जी
और स्कूल भी ऐसा हम चाहते हैं सी बी एस ई board का हो, जहां जो बच्चे सी बी एस ई board की पढ़ाई पैसा नहीं होने के कारण पढ़ पाते हैं, उनको वहाँ पे हम फ्री में पढ़ा सकें।
हम्म चाह के भी नहीं पढ़ पाते, पढ़ा सके। ये थे हमारे साथ हेमंत राय जी, जिन्होंने Shreya Foundation के चेयरमैन हैं। उन्होंने बताया कि Shreya Foundation की शुरुआत कैसे हुई और बात कही जाए सपोर्ट किसका किसका रहा, तो इनके टीम मेंबर में जो नाइन्टी परसेंट जो मेंबर्स हैं वो आर्मी मैन से रिटायर्ड आर्मी मैन है, जो यहाँ पर डिसिप्लिन और मैनर के साथ रहते हैं। साथ ही साथ इन्होंने ये भी बताया कि किस तरीके से Shreya Foundation आगे की प्लानिंग क्या कर रही है। Shreya Foundation का मेन मोटिव यही है कि एजुकेट कैसे बच्चों को किया जाए और अगर बात की जाए स्वास्थ्य हालत को लेकर कि कोरोना काल में बहुत सारे लोग स्वास्थ्य का इलाज नहीं होने पे भी दम थोड़े, भूखमरी के कारण भी अपने दम को तोड़े, तो इन सारी चीज़ों को लेकर इन्होंने बहुत सारी मुहिम चलाई, लोगों को खाने भी खिलाए। और अगर बात कही जाए स्वास्थ्य को लेकर तो स्वास्थ्य इलाज भी कराते हैं। इन फ्यूचर प्लानिंग ये भी है कि एक हॉस्पिटल हो जो मेदांता को टक्कर दे, और फ़र्क सिर्फ इतना रहेगा कि इनके हॉस्पिटल में मेदांता जैसा इलाज होगा बट बिना पैसे को होगा, निःशुल्क होगा। शिक्षा भी निःशुल्क देने की प्लानिंग कर रहे हैं। और अगर रैंप वॉक जिस कार्यक्रम में हम लोग इस वक्त मौजूद है, ये फर्स्ट टाइम है, अगर ये भी सक्सेस रहा, लोगों को पसंद आया, क्योंकि ये जिस तरीके से समाज से जुड़े हुए और समाज सेवा करना चाहते हैं, अगर समाज को वो चीज़ पसंद आएगा तो आगे बढ़ेगा, समाज को अगर आज का शो नहीं पसंद आएगा तो आगे नहीं बढ़ेगा। तो इस तरीके से हेमंत जी जो चेयरमैन है Shreya Foundation के, सारी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँचाए। कैमरा पर्सन नीरज के साथ Ananya Mishra, T V twenty four, Lucknow.